आप सबको मेरा नमस्कार। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों से बात करना चाहती हूँ। मेरा नाम मीनाक्षी है और मैं OM GANPATAYE चैनल की नैरेटर हूँ। बहुत से लोगों ने ये मेंशन किया है कि मेरी प्रोनाउंसिएशन में कई बार गलती हो जाती है। मैं आप लोगों से इस बात के लिए माफ़ी मांगती हूँ। दरअसल मेरी मदर टंग पंजाबी है और सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश है और मैं आप लोगों को आश्वासन देती हूँ कि मैं लर्न करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। जब मुझे OM GANPATAYE चैनल के लिए नैरेशन का मौका मिला तो मैं आपको बता नहीं सकती कि मुझे कितनी खुशी हुई। मैं बचपन से ही सनातन धर्म की ट्रू बिलीवर हूँ और आप सबकी ही तरह मैंने भी हिंदू धर्म से जुड़े हुए बहुत सारे चैनल्स को सब्सक्राइब किया हुआ है and I enjoy watching them very much. अगर कभी भी आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो प्लीज मेरा नाम मेंशन करके कमेंट कीजिए, अदरवाइज आपको आंसर OM GANPATAYE से आएगा, अनलेस कमेंट के नीचे मेरा नाम मेंशन हो। अगेन आप सबसे बात करके मुझे बहुत खुशी हुई। चलिए अब चलते हैं वीडियो की तरफ। स्कंद पुराण के अनुसार भगवान कार्तिकेय छह मुखों वाले देवों में सर्वाधिक सुंदर देव हैं। भगवान कार्तिकेय देवों के देव भगवान शिव और देवी शक्ति के पुत्र हैं। उनके पांच सिर भूतनाथ के रूप में भगवान शिव का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो प्रकृति के पांचों तत्वों के भगवान भी हैं और छठा सिर कुंडलिनी ऊर्जा के रूप में देवी शक्ति का है। आप सबको हमारा नमस्कार। आपके अपने चैनल OM GANPATAYE में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि हमारे हर वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। भगवान शिव जो भूतनाथ भी हैं और उन्हें पंचानन भी कहा जाता है। पंचानन वो जिनके पांच मुख हैं, इसीलिए भगवान कार्तिकेय जी को षडानन भी कहा जाता है, वो जिनके छह मुख हैं। भगवान कार्तिकेय सभी देवों और उपदेवों का नेतृत्व करते हैं। मोर कार्तिकेय का प्रथागत वाहन है। उन्होंने धरती पर मानव रूप में जन्म नहीं लिया है और ना ही हमारे लिए अलग से कोई अवतार लिया है। वह योग के गुरु हैं और उनके द्वारा धारण किए जाने वाले अस्त्र को वेल कहते हैं, जो और कुछ नहीं बल्कि सूक्ष्म नाड़ी के ही समान है। उन्होंने गर्भ से जन्म नहीं लिया है। उनकी उत्पत्ति अग्नि, जल और बीज से हुई है। उनका कोई भौतिक रूप नहीं है, इसीलिए वो कुंडलिनी अभ्यास में एक आराध्य देवता हैं। हमारे भीतर सात चक्र हैं और हमारे भीतर ही ऊर्जा का केंद्र भी है। ऊर्जा छह चक्रों के माध्यम से बढ़ती है और छठे चक्र पर आकर स्थिर हो जाती है। इस चक्र को अजना चक्र कहते हैं, जो हमारी दो भौहों के बीच में मौजूद क्षेत्र में स्थित है। यह गुरु तत्व के प्रतीक भगवान कार्तिकेय के रूप में खिलता है। भगवान शिव को आदि, अनंत, अखंड, निराकार कहा जाता है और वहीं भगवान कार्तिकेय प्रत्यक्ष हैं। पुराणों में भगवान कार्तिकेय के बारे में एक महत्वपूर्ण कहानी मिलती है। जब कार्तिकेय एक छोटे बच्चे थे तो भगवान शिव ने उन्हें भगवान ब्रह्मा से शिक्षा प्राप्त करने के लिए भेजा। एक बार कक्षा में कार्तिकेय जी भगवान ब्रह्मा के पास गए और उनसे पूछा, कृपया मुझे ओम का अर्थ बताएं। भगवान ब्रह्मा अक्षरों के बारे में तो जानते थे, पर ओम का संपूर्ण अर्थ तो वो नहीं जानते थे और कार्तिकेय जी को उत्तर देने में असमर्थ थे। इतने में कार्तिकेय जी बोले कि आप ओम का अर्थ नहीं जानते तो आप मुझे संपूर्ण शिक्षा और ज्ञान कैसे देंगे? ये कहते हुए वो अपने पिता भगवान शिव के पास गए। भगवान शिव ने उनसे कक्षा से वापस आने का तात्पर्य पूछा। तब भगवान कार्तिकेय ने कहा, ब्रह्मा जी को ओम का अर्थ नहीं पता है, अब आप मुझे ओम का अर्थ बताएं। इस पर भगवान शिव मुस्कुराए और बोले, इसका अर्थ तो मैं भी नहीं जानता कार्तिकेय। आप में से बहुत से लोग हमारी तरह सोच रहे होंगे कि भगवान शिव तो स्वयं ओमकारेश्वर हैं, उन्होंने ही इस प्रकृति को जन्म दिया है, तो ये कैसे हो सकता है कि उन्हें ओम का अर्थ नहीं पता। हमने बहुत बार देखा है कि माता-पिता अपने बच्चों के मुख से सुनने की आतुरता में कई सवालों के जवाब नहीं देते। संभवतः भगवान शिव के ना कहने का अर्थ ये भी हो सकता है। कार्तिकेय ने भगवान शिव से कहा कि फिर मैं ओम के अर्थ को आपको बताता हूँ। अच्छा तो ठीक है, फिर तुम ही इसका अर्थ मुझे समझाओ, भगवान शिव बोले। इस पर कार्तिकेय ने कहा कि मैं इस तरह से आपको नहीं समझा सकता, आपको मुझे गुरु की जगह देनी होगी, अर्थात गुरु अपने शिष्य के ऊपर के स्थान पर बैठता है। यह सुनते ही भगवान शिव ने कार्तिकेय को अपने कंधे पर उठा लिया। तब कार्तिकेय ने भगवान शिव के कान में ओम यानी प्रणव मंत्र के अर्थ को बताया। कार्तिकेय ने समझाया कि संपूर्ण प्रकृति ओम में समाई हुई है। त्रिदेव भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णु और भगवान शिव भी ओम में ही समाये हुए हैं। ओम का अर्थ है कि सब कुछ प्रेम है, अखंड और अटल प्रेम ओम है। ये सुनकर माता पार्वती जो बहुत प्रसन्न हुई और कहने लगी, आप मेरे भगवान के गुरु बन गए हैं, यानी आप मेरे नाथ के स्वामी बन गए हैं। ये कहते हुए उन्होंने अपने बेटे को स्वामी नाथ के रूप में संबोधित किया। तब से भगवान कार्तिकेय को स्वामी नाथ के नाम से भी जाना जाने लगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। जाने से पहले लाइक बटन जरूर दबा दीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए। आपसे फिर मिलते हैं एक नए रोचक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको हमारी शुभकामना। नमस्कार।